नमस्कार, मैं Vaibhav Mishra, medical and psychiatric social worker, mental health counsellor. दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत छोटा सा अभ्यास बताने वाला हूँ जिसका नियमित आप अगर प्रयोग करते हो तो जो नकारात्मक विचार आपके मन में रह रह करके उठते हैं और आपको परेशान करते हैं, उनमें धीमे धीमे करके कमी आने लगेगी। आप पाते होंगे कि जब भी नकारात्मक विचार मन में उठते हैं तो कई बार मन में इस तरीके के विचार आते हैं कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, मेरे साथ ही हरदम बुरा होता है, मेरे साथ ही क्यों बुरा होता है, मैं दूसरों के साथ तो हरदम अच्छा करता हूँ, उसके बावजूद भी मेरे साथ न जाने क्यों बुरा होता चला जाता है। मेरे पिछले जन्म के कौन से बुरे पाप रहे होंगे जिसको मैं आज भोग रहा हूँ। मैं लगातार प्रयास तो करता हूँ परंतु मेरे को मेहनत के बावजूद भी वो उपलब्धि नहीं मिल पाती है जिसकी मैं चाहत रखता हूँ। इस तरीके के न जाने कितने ही नकारात्मक विचार रह रह कर के मन में उठते हैं और आपको परेशान करते हैं। यहाँ पर समझने वाली बात यह है दोस्तों कि जब इस तरीके के उठने वाले नकारात्मक विचारों को आप बहुत अधिक तवज्जो देना चालू कर देते हो, उनको इम्पोर्टेंस देते हो, तो आप अपने ही विचारों के माध्यम से खुद की ही एनर्जी यानी कि ऊर्जा को कम करते चले जाते हो। कहने का सीधा तात्पर्य यह है कि ऊर्जा जिस क्षेत्र में लगनी चाहिए उस क्षेत्र में ना लग करके आपके ही खिलाफ काम करने लगती है, यानी कि एनर्जी कंस्ट्रक्टिव ना हो करके डिस्ट्रक्टिव हो जाती है, जिसके कारण आप जो चाहते हो वह आप नहीं पा पाते हो और सारी की सारी ऊर्जा उस ओर जाने लगती है, जिसके कारण आपके अंदर और अधिक नकारात्मकता बढ़ती चली जाती है। तो आपको यह बात बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है दोस्तों कि खुद के साथ नकारात्मक संवाद करने से बचना है। जब भी कोई परेशानी आती है, जब भी कोई समस्या आती है, आप अपने आप को बोलें, मैं इससे ज़रूर बाहर निकल आऊँगा, मैं सब कुछ ठीक कर लूँगा, मैं अपने अंदर क्षमता का विकास करूँगा, मैं समस्या को बारीकी से समझूंगा और उसके समाधान खोजूंगा। जब आप लगातार लगातार इस बात का ध्यान रखते हैं कि कहीं से कहीं तक बिल्कुल भी खुद से नकारात्मक बात नहीं करनी है, समस्या आने पर एक क्षण के लिए भी नकारात्मक नहीं सोचना है, बल्कि समस्या है तो उसका समाधान करना है, खुद को दोषी नहीं ठहराना है। इस तरीके की छोटी सी बात का ध्यान रखने से आप बहुत हद तक नकारात्मक विचारों की चेन बनने से खुद को रोक सकते हैं। फिर मैं एक बार दोहराता हूं दोस्तों कि खुद को दोष बिल्कुल ना दें, समस्या का समाधान खोजें, खुद से यही संवाद करें कि मैं सब कुछ ठीक कर सकता हूं, मैं सब कुछ बेहतर कर सकता हूं। अपना ख्याल रखें। अगले वीडियो में किसी नए विषय के साथ आप सभी से फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।